नमस्कार, शिवजी के छिपे रहस्यों को समझने के इस गहरे सफर में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है भगवान शिवजी जिने महादेब की रूप में जाना जाता है इंदुधर्म के सबसे पूजने देवताओं में से एक है वह एक शक्तिसाली, सम्हारक, एक दयालो पिता और एक तपस्वी की रूप में जाने जाते हैं लेकिन उनकी इन पहचानों के बरे कई ऐसे रहस्य और बूड अर्थ चिपे हैं जिनें अकसर नजर अंदाज कर दिया जाता है आज हम इस विडियो में सिवजी की छवी और उनकी कहानियों के पीछे छिपे गहने अर्थों को उजागर करेंगे सिवजी के प्रतिकों का मेहटव आपने देखा होगा कि सिवजी के गले में सर्प लिपटा होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह सर्प अनंद काल और समय का प्रतीक है। यह हमें यह सिखाता है कि शिवकाल के भी श्वामी हैं और भौतिक सीमाओं से परे हैं। इसी तरह उनकी तीसरी आँख जो उनके मस्तक परिस्थित है किवल विद्धवन्स की सक्तिका प्रतीक नहीं है बलकि यह ध्यान और आंतरिक्यान की कहराई को भी दर्शाती है। सिवजी किवल संभारक है या स्रिष्ट के सरक्षक हैं। सिवजी को अक्सर संभारक के रूप में देखा जाता है लेकिन क्या यह उनका पूरा सच है। उधारन के लिए जब उन्होंने काम देव को भस् पहुँचने के लिए जरूरी था। यहां मैं यह सिखाता है कि कभी-कभी पुरानी आदतों और इच्छाओं का अंत नए विकास के लिए आवस्यक होता है। ग्रहस्त और तपस्वी दोनों का संदुलन। सिवजी को एक तपस्वी की रूप में जाना जाता है। लेकिन व ज़ात्मिक्ता के वीज संतुलन बनाई रखना संभव है। शिव के प्रतीक और कहानियों में छिपे गूर रहस्या। सिव जी के त्रशूल का क्या महत्व है। त्रशूल, तीन गुनों, सत्व, रज और तमस का प्रतीक है। यहां मैं सिखाता है कि जीवन में संतुलन बन तो यह त्याग और बलिदान की पराकास्टा का प्रतीक बन गया. शिव चेतना का प्रतीक शिव जी किवल एक देवता नहीं है, वे एक चेतना की अवस्था है, वे अद्वेत के प्रतीक है, वोह अवस्ता जो सभी दुन्द से परे है. शिवह में यवित्ति में असीम संभाव नाएं है और हम अपनी सिमाओं को तोड़ कर अपनी शक्ती को पहचान सकते हैं भगवान सिवी कहानियों और पृतिकों में चिपे गहरे अर्थ हमें जिवन जीने की कला सिखते हैं वे हमें सिखाते हैं कैसे संतुरल बनाए रखें, जीवन की वास्त विक्ता को समझें और अपने भीतर की चेतना को चाक्रित करें.